नमस्कार दोस्तों एक बार फिर मैं अपने चैनल मनोज सिंग प्रियाग राज में आप सभी को स्वागत करता हूँ और दोस्तों आज जिस बैकेंसी के बारे में बात करने वाले वो है पंचायती राजब्याग उत्तरपदे सरकार के दौरा आज अगर जिस बैकेंसी के बारे में बात करने वाले हो ग्राम पैंचायत यानि के गाउं से जुड़ी बैकेंसी है प्रतेक गाउं से 25 पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है A to Z पूरी जानकारी आज इस वीडियो मैं आपको देने वाला हूँ उत्तरपदे सरकार के दौरा यहाँ पे आर्टिटेक्ट कांसल्ट की बैकेंसी का नोटिपेकेशन दोस्तो जारी किया गया है इन बैकेंसी के बारे में आज डिटेल से बात करेंगे क्या योगता है कैसे सलेक्शन होगा सलेक्शन इसमें only married based में मैं आपको बताया दे रहा हूँ यहाँ पे कोई एक्जाम दोस्तो होने वाला नहीं है eligibility क्या योगता क्या यह आपको देखना पड़ेगा कहां से आप अप्लाई करना चाहते है वो बैकेंसी देख लीजेगा उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं तो only only married based पे कोई भी एक्जाम यहाँ पे दोस्तो नहीं होने वाला है तो दोस्तो आए इस बैकेंसी के बारे मैं आपको डिटेल से दिखाने वाला हूँ अगर आप हमाई चैनल पे ना हैं दोस्तो तो चैनल को subscribe कर लिए बेल की गंटी को on कर लिए क्योंकि हम आपके लिए ऐसी authentic और सही जानकारी सबसे पहले लेके उपस्तित होते हैं आए दोस्तो अब सुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपने फोन में Google open कर लेना Google open करने के बाद आपको type करना prdfinance.up.gov.in ये type कर लेना है type करने के बाद आपको सीधा इंटर पे click कर देना है जैसे दोस्तो यहाँ पे इंटर पे हम click करेंगे जो official website है वहाँ पे हम इंटर करने वाले है दोस्तो थोड़ा सा वेट करेंगे इस तरह से दोस्तो हम जो पंचायती रिया राज बिवाग उतर पदेश की जू official website है वहाँ पे दोस्ों यस समय हम इंटर कर चुके हैं यहाँ पे देख पार है सीधा सीधा आप स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीर फेश सेकेंड के अंदरगर चिन्हित ग्रामों को ODF करने के संबने में तो यहाँ पे ही बैकेंसी का जो नोड़ पीकेसन अभी आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो थोड़ा सा नीचे चलते हैं नीचे में देखते हैं यहाँ पे देखिए आपको किस किस जगे होना है काम यहाँ पर ग्रामों की सूची भी दोस्तो आपको मिलने वाली है तो चलिए हम थोड़ा नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे और ड्रैग करने के बाद थोड़ा नीचे आएगे और यहाँ पी मैं आपको B removable company का detail दिखाने वाला हूँ कि आपको कहां से 이후 की जूए जो आफ लाइन है उसको ऑल लाइन इसको देहरी है उसको कहां शनला है पर दोस्तों ओपिन कर दी यहां पर आप देख पा रहे हैं यह देखिए 875 आर्टिटेक काउंसलेटिंग इंजिनियर सिविल यहां पर यह भरती दोस्तों निकाली गई है और थोड़ा सा वेट करेंगे इस पर क्या करेंगे हम क्लिक करके अभी आपको जो डाउनलोड करके मै दिखाने वालोगों थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों और इस पर क्लिक किया हमने जैसे इस पर दोस्तों हमने क्लिक किया देखे बित आयोग फाइनेंस का एक और साइड ओपन हो गया है साइड ओपन होने बार नीचे की तरह आएंगे यहां पर आप देखिए सीधा- इंजिनियर सिविल नोटिस फार 875 आर्जीटेक कांसलेटिंग इंजिनियर सिविल तो यहां पर आप एड़टीजमेंट दोस्तों देख सकते हैं यहां से फार्म को अपलाई कर सकते हैं आराम से फार्म आपका जो फीलिंग है वो एक जून से स्टार्ट है लास्ट डेट आ गया और मैं आपको डिटेल्स इसमें दिखाने वाला हूं यहां पर देखिए पंचायती राज नीदे सरे लोहिया वहनों अले गन्य लखना उत्तरपदेश ग्राम पंचायतों का प्राकलन एवो माप पुस्दिका आप तयार करने हैं तो 875 बेकदिगत आर्टिटेक्ट का आधारित भुक्तान के आधार पर इन पाइनल मेंट है तो आमंत्रित होते हैं तो यहां पर देखिए एलेजिबिल्टी क्या है और यहां पर क्या डिटेल आप उससे मांगी गई है तो यहां पर देखते हैं पंचायतरी राज विवाग उत्तरपरदेश द्वारा ग्राम प देख पुस्तिका तैयार करने निट्राइद प्रदेश के प्रत्रेग जननपत है तो आर्टीटेक्ट कंसलेटिंग इंजियर सिवील अभेहरतों का पैनल तैयार सब्सक्राइब नीचे दिया गया है आठीटेक कंसलेटिंग इंजिनर सिविल 1875 पोस्ट है पचीस पद प्रती जनपद यानि कि पचीस पद जो है प्रतेक जनपद यानि कि जिल्ला में दिया गया है एज बागत करें तो 1865 साल साची गोड़ा बीटेक बीई सिविल या बी आ अब आगे बात करेंगे यहां पर आगे बात करेंगे आवेदन करनी के प्रक्या जो इस साइड पर आप जाके कर सकते हैं 15 जून तक आपका दोस्तों फार्म यहां पर फिलब किया जाएगा वही चीज़ डिटेल में नीचे दोस्तों आपको दिया हुआ है तो आप यहां प पर दोस्तों मांगी गई है ज्यादा जानकारी के लिए आपको इस वेफसाइट पे बिजिट करके भी आप जो है इसका पीडियाप डाउनलोड करके दोस्तों देख सकते हैं तो लगभग जो इंपॉर्टन चीज है तो वह मैंने आपको सब बता दी है एक पीडियाप और म तो बिल्कुल आप पढ़ लीजेगा यहां मैंने इस लिए डाउनलोड की आपको दिखा दूँ कि यह इसका सेलेक्शन आपका कैसे होने वाला है तो इसका सेलेक्शन ओनली मायरेड बेस पे है मैं आपको फिर से बता दूँ इस पे कोई भी एक्जाम नहीं होने वाला है त भी तो सेलेक्शन कृटेरिया आप कि इंपलाइनम्नend दे सलेक्शन उड भी मेर बेस्टब्स music पर्वाइब भाइद बायदे ने ठीक्टेर बर दीकित आवरेड वीरिएफे के संपर देखेस इस यहां पर देखे सिर्प सिर्फ औल्ली मारेड बेस मैरेड बनाई जाएगी यहाँ पे इन्हों सीधा बता दिया है मारिट कैसे बनेगी यहाँ पे नीचे दिया हुआ सिद्सों देखिए यहाँ पे इन्हों बता एक मांग रफ 40% जीरो मार्क्स और 41-80% वालों के यहाँ पे 40 मार्क्स दिया जाएगा ठीक है यहाँ पे इस तरह यह बनाया जाएगा ठीक है दोस्तों नीचे आप क्वालिफिकेशन 2 में देख पा रहे होंगे डिग्री होल्डर, बीटेक, सिविल इंगिजिन, बी आर्च वालों को यहाँ पे 20 मार्क्स और डिपलोमा इन, सिविल इंग डिपलोमे वालों को यहाँ पे 10 नमबर दिया जाएगा, ठीक है एक्सपीजिन्ज का भी यहाँ पे दोस्तों का जोड़के यहाँ आपकी मेरिट त्यार की जाएगी यहाँ पे देखिया अगर आप NCC किये हैं तो आपको 5 नमबर NCC Sport वगएरा NCC B Certificate Discount Guide को 3 नमबर और यहाँ पे अगर आपने O-Level Nylate Computer Course Notification यह आपने O-Level कर रखा है तो यहाँ पे आपको 5 नमबर O-Level के भी दोस्तों दिया जाएगा सब माइने आपको बता दी है अगर वीडियो दोस्तों अच्छा लगो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी नोटिपिकेशन जो भी जॉब गोर्मेंट के तरफ से जारी की जाए वो आप मिस्स ना करें अब इस वीडियो को दोस्तों यहीं समात करेंगे जय हिन जय भारत